सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? जैसे ही विंटर का सीजन खत्म होता है तो हम सब के मन में एक AC परचेस करने का ख्याल आता है, because भाई गर्मी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। अभी मार्च महीने जब स्टार्ट ही हुआ है और भाई इतना गर्मी है, तो ऐसे में अगर आप एक AC परचेस करना चाहते हैं तो आपके मन में काफ़ी सारा क्वेश्चन आता है कि मेरे रूम के साइज के लिए सबसे बेस्ट AC कौन सा लेना चाहिए, मुझे एक टन का लेना चाहिए या फिर डेढ़ टन का लेना चाहिए, स्प्लिट AC लेना चाहिए या फिर विंडो AC लेना चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन कितना होता है, inverter AC non inverter AC में क्या डिफरेंस है, convertable mode क्या होता है, और भी काफ़ी सारा चीज़ें होता है जिससे रिगार्डिंग आज इस वीडियो में आपको सारे सवालों का आंसर किया जाए। लास्ट जब मैंने इस स्टूडियो रूम के लिए AC परचेस किया तब मैंने भी इन सारे चीज़ों का ख्याल रखा था एंड उसके बाद एक डिसीजन लिया था, because भाई काफ़ी सारा पैसा आप इन्वेस्ट करते हैं एक AC परचेस करने के लिए, तो आपका डिसीजन सही होना चाहिए। एंड साथ में AC परचेस करने के बाद भी कौन कौन सा चीज़ों का ख्याल आपको रखना चाहिए, उन सारे चीज़ों के ऊपर भी बात करेंगे इस वीडियो में। तो डेफिनेटली वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है अगर आप इस साल एक AC परचेस करने के बारे में सोच रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जब भी हम एक AC परचेस करने के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहला सवाल जो हमारे मन में आता है वो है मेरे रूम साइज के लिए एक टन का AC लेना चाहिए या फिर डेढ़ टन का या फिर दो टन का AC परचेस करना चाहिए। अदर प्रोडक्ट में क्या होता है कि अगर आप सपोज एक मोबाइल परचेस करते हैं तो जितना ज़्यादा आप पैसा देंगे उतना ही आपको बेटर क्वालिटी प्रोडक्ट मिलेगा, बट AC में ऐसा नहीं होता है। अगर आपके रूम के लिए एक टन का जरूरत है और आप दो टन का लगा लेते हैं तो आपको रिग्रेट फील करना पड़ेगा, आप उस AC को कंटिन्यूअसली नहीं चला पाएंगे। तो इसलिए ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इस फोटो को आप बहुत अच्छे से देखिए, अगर आपका रूम का साइज 80 स्क्वायर फीट से नीचे है तो आप 0.75 टन का AC ले सकते हैं। अगर आपका रूम का साइज 120 स्क्वायर फीट से नीचे है तो आप एक टन का AC ले सकते हैं। अगर आपका रूम का साइज 120 स्क्वायर फीट से 190 स्क्वायर फीट के अंदर है तो आप 1.5 टन का AC ले सकते हैं। एंड अगर आपका रूम का साइज 190 स्क्वायर फीट से लेके 300 स्क्वायर फीट के अंदर है तो आप दो टन का AC ले सकते हैं। तो ये एक जनरल थंब रूल है, उसके बेसिस में आप आपके रूम के लिए कितना टन का जरूरत है वो आप डिसाइड कर सकते हैं। इसके अलावा भी और भी कुछ चीज़ें जिसका भी ध्यान आपको रखना चाहिए। अगर आपका रूम ऐसी जगह पे है जहां पर चारों जो दीवार है या फिर छत में डायरेक्ट सनलाइट नहीं लगता है, तो अगर आपका रूम का साइज थोड़ा सा बड़ा भी है ना 130-40 फुट, तो उसमें भी एक टन में आपका काम चल जाएगा, because direct sunlight नहीं लगने की वजह से आपका जो रूम है ना वो काफी जल्दी ठंडा हो जाएगा। एंड वहीं पर अगर आपका रूम टॉप फ्लोर पर है जहां पर चारों तरफ से धूप लगता है या फिर ऊपर की तरफ से धूप लगता है तो आपका रूम ठंडा होने में थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगेगा अगर आप अदर किसी रूम के साथ कंपेयर करेंगे। बट इसके वजह से आप एक टन के जगह पे डेढ़ टन का AC मत लगा लीजिएगा, because उसके वजह से Energy Consu काफी ज्यादा हो जाएगा। मेरा ये जो रूम है वो टॉप फ्लोर पे है जहां पर चारों तरफ से धूप लगता है, बट फिर भी मैंने एक टन का ही AC लिया है। एंड इस रूम का साइज है 120 स्क्वायर फीट, जहां पर मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता, रूम काफी अच्छे से ठंडा रहता है। तो अगर आप एक्स्ट्रा पांच मिनट का पेशेंस रख पाते हैं तो आपको ज्यादा टन लेने का जरूरत नहीं है, एक टन AC में ही आपका अगर इतना रूम का साइज है तो आपका काम हो जाएगा। नेक्स्ट जो सवाल हमारे पास आता है कि हमें किस तरह का AC लगाना चाहिए।
तो देखिए यहाँ पर आपको जनरली दो तरह का मिल जाता है, एक है विंडो AC एंड दूसरा है स्प्लिट AC. विंडो AC आज के दिन पे कोई भी अपने रूम में नहीं लगाना चाहता because looks उसका उतना अच्छा नहीं होता जितना कि स्प्लिट AC का होता है। स्प्लिट AC में क्या होता है कि आपका जो इंडोर यूनिट है वो आपके रूम में रहता है एंड जो आउटडोर यूनिट है वो आपके छत में रहता है। बट विंडो AC में ये दोनों चीजें एक साथ में रहता है। विंडो AC काफी जल्दी आपके रूम को ठंडा कर देता है बट लोग नहीं लेना चाहते, तो इसलिए हम इसको साइड में रखते हैं। बात करते हैं स्प्लिट AC के बारे में। तो स्प्लिट AC में भी आपको दो तरह का बेसिकली मिल जाता है, एक होता है inverter AC एंड दूसरा होता है नॉन inverter AC. तो देखिए नॉन inverter AC में क्या होता है, जैसे आप AC को स्विच ऑन करते हैं एंड आप टेम्परेचर सेट करते हैं, सपोज आप 20 डिग्री सेट करते हैं, उसके बाद आपका जो AC है उसका जो कंप्रेसर है वो फुल स्पीड में चलने लगता है एंड जैसे ही 20 डिग्री अचीव हो जाता है रूम का, वो AC ऑफ हो जाता है। मतलब उसका जो फैन है, जो कंप्रेसर है वो काम करना टोटली बंद कर देता है। उसके बाद जैसे ही रूम का टेम्परेचर धीरे धीरे 21-22 डिग्री होने लगता है, फिर से AC ऑन होता है एंड फिर से वो थोड़ा सा टेम्परेचर को डाउन करता है एंड फिर से बंद हो जाता है। मतलब वो एक बार ऑन होता है फिर से ऑफ होता है, ऑन होता है ऑफ होता है, इस तरह से काम करता है एक non inverter AC. But inverter AC ऐसे काम नहीं करता है, उसका जैसे ही टेम्परेचर अचीव होता है उसके बाद वो बंद नहीं होता है, उसका फैन का स्पीड या फिर जो कंप्रेसर है वो धीरे धीरे काम करना स्टार्ट करता है ताकि आपका जो रूम का टेम्परेचर है वो एक तरह से मेंटेन रहे। एंड अगर थोड़ा ज़्यादा गर्मी होता है तो वो स्पीड अपना बढ़ा लेता है, ऑटोमेटिकली जैसा रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से अपनी स्पीड को कम या फिर ज़्यादा कर पाता है, इसीलिए इसको inverter AC कहा जाता है। अगर आप बिजली के बारे में थोड़ा सा भी वरिड है तो आपको नॉन inverter AC नहीं परचेस करना चाहिए, आपको एक inverter AC ही परचेस करना चाहिए। बहुत सारे लोग आपको कहेंगे कि अगर आपका रूम टॉप फ्लोर पे है, डायरेक्टली सनलाइट लगता है तो आपको एक नॉन inverter AC परचेस करना चाहिए, बट मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं कहूँगा because मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ लास्ट एक साल से। मेरा रूम टॉप फ्लोर पे है बट फिर भी यहाँ पर मैंने एक inverter AC ही परचेस किया था एंड मुझे कोई भी दिक्कत नहीं हो रहा है। तो मेरे हिसाब से आज के दिन पे आपको एक inverter AC ही परचेस करना चाहिए, चाहे आपका रूम कहीं पर भी क्यों ना हो। अगला जो सवाल आता है कि आपको ऑनलाइन परचेस करना चाहिए या फिर ऑफलाइन परचेस करना चाहिए, तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा कि आप Croma से परचेस कर सकते हैं। Croma में अगर आप अभी परचेस करने के बारे में प्लान कर रहे हैं तो 2 तारीख से लेकर 12 तारीख आपको Holi offer देखने को मिल रहा है, जहां पर उनके सभी प्रोडक्ट के ऊपर बहुत ही ज्यादा डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। एंड अगर आप एक AC परचेस करना चाहते हैं तो भाई यहां पर आपको ह्यूज डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। एंड Croma में आपको हर एक पॉपुलर ब्रांड का सभी मॉडल मिल जाएगा एंड साथ ही आप सारा डिटेल्स यहाँ पर देख सकते हैं, जो भी रिव्यूज वगैरह है वो आप अच्छे से पढ़ सकते हैं एंड उसके बाद आप चूज कर सकते हैं कि कौन सा AC आपको परचेस करना चाहिए। साथ ही अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड वगैरह है तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा आपको ईएमआई का ऑप्शन भी यहाँ पर मिल जाता है। रिसेंटली मैंने काफी सारा चीजें Croma के वेबसाइट से परचेस किया है, तो अगर आपने अभी तक Croma से शॉपिंग स्टार्ट नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पर जाके आप डायरेक्टली इन सारे ऑफर को देख सकते हैं। एंड अगर आप कुछ भी परचेस करना चाहते हैं तो Croma से परचेस कर सकते हैं। एंड Croma का जो डिलीवरी है वो भी काफी फास्ट है। अगर आप कुछ भी ऑर्डर करते हैं तो आपके एड्रेस में काफी फास्ट एंड काफी सिक्योरली डिलीवर्ड हो जाता है। तो क्यों आप ऑफलाइन जाएंगे गर्मी के टाइम पे एक AC परचेस करने के लिए, जब आप घर बैठ के एक AC ऑर्डर कर सकते हैं Croma के वेबसाइट से। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। अगला जो सवाल हमारे पास आता है कि भाई कौन से कंपनी का एसी परचेस करें, तो देखिए मार्केट में आपको काफ़ी पॉपुलर ब्रांड मिल जाएगा जो कि बहुत सालों से एसी के ऊपर काम करते आ रहा है एंड काफ़ी ऐसा भी ब्रांड है जो कि नया नया मार्केट में काम करने आया है, उनका प्राइस भी आपको काफ़ी कम मिल जाता है। बट ब्रांड चूज करने से पहले मैं आपको कहूँगा कि आप सर्विसेज के बारे में देखिए। अगर आपका एसी चलते चलते कभी भी खराब हो जाता है एंड सर्विस करने वाला दस दिन बाद आपके एड्रेस पे आए तो भाई आपको काफ़ी प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। तो सर्विस काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एंड इस चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा आपको वारंटी के बारे में भी देखना चाहिए, बिकॉज बहुत सारे एसी है जो कि आपको सिर्फ एक साल का ही वारंटी देता है, बट कुछ ऐसा भी एसी है जहां पर आपको वारंटी तो एक साल का मिलता है बट साथ में पीसीबी के लिए पाँच साल का दस साल का वारंटी मिलता है। एंड ये जो पीसीबी होता है ना, एक एसी का सबसे महंगा पार्ट होता है, तो जितना ज़्यादा आपको वारंटी कवरेज मिले उतना ही आपके लिए बेटर है, तो इसका भी ध्यान आपको रखना चाहिए। अगर आप एक एसी के स्पेसिफिकेशन को देखेंगे तो वहां पर मेंशन रहता है कि four in one convertible mode, six in one convertible mode. तो ये convertable mode क्या होता है? अगर आप आज के रेट पे एसी परचेस करते हैं तो ये convertable mode काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन को कम करने के लिए, क्योंकि इस convertable mode के जरिए आप एक एसी को उसका जो कैपेसिटी है उसके हाफ कैपेसिटी में भी रन करवा सकते हैं। सपोज अगर आपका एक टन का एसी है तो आप उसको 80% एफिशिएंसी में या फिर 60% या फिर 40% एफिशिएंसी में रन करवा सकते हैं। इससे आपका जो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन है वो काफ़ी कम हो जाता है। जब रात के टाइम पे आप कंटिन्यू सात आठ घंटा एसी को यूज़ करते हैं तो उस टाइम पे ये convertable mode काफ़ी ज़्यादा काम आता है। इसके अलावा जो नया नया एसी निकल रहा है उसमें आप आपका जो एसी का एफिशिएंसी है उससे ज़्यादा में भी रन करवा सकते हैं। इंस्टेंट अगर आपके रूम को ठंडा करना चाहते हैं तो इस मोड को आप यूज़ कर सकते हैं। जितना ज़्यादा convertable mode उतना ही आपके लिए बेटर ऑप्शन है, एटलीस्ट फोर तो होना ही चाहिए। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ तो मैं भाई बताना भूल जा रहा था कि कितना स्टार वाला एसी लेना चाहिए। तो भाई हम सबको पता है कि जितना ज़्यादा स्टार रहेगा उतना ही इलेक्ट्रिसिटी बिल कम आता है एंड जितना कम स्टार रहेगा उतना ही इलेक्ट्रिसिटी बिल ज़्यादा आएगा। बट हाँ, एसी में three star, four star and five star के प्राइस में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी डिफरेंस भी देखने को मिलेगा। मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि आप एक फाइव स्टार वाला एसी ही परचेस कीजिए। एंड लास्ट ईयर जुलाई के बाद से आईएसआर का जो रेटिंग है वो भी चेंजेस हुआ है, तो अगर आप फाइव स्टार वाला एक एसी परचेस करते हैं तो डेफिनेटली आपका जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो काफ़ी कम आएगा। अगर आपके पास एक टन का एक फाइव स्टार वाला एसी है तो मैं खुद के एक्सपीरियंस के बेसिस में कह रहा हूँ, क्योंकि मेरा जो एसी है वो भी फाइव स्टार वाला है, तो अगर आप दिन में आठ घंटे के अराउंड यूज़ करते हैं तो करीब तीन से चार यूनिट आपका इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन होगा अगर आप नॉर्मल मोड में यूज़ करते हैं। अगर आप जो convertable mode वगैरह को यूज़ करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन उससे थोड़ा कम होगा। एंड अगर आप एक डेढ़ टन का एसी लेते हैं तो करीब पाँच यूनिट आप अराउंड पर डे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो स्टार डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जितना ज़्यादा स्टार आप ले पाएंगे उतना ही आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल कम आएगा। एंड साथ ही कूलिंग कैपेसिटी भी आपको देखना चाहिए। अगर आप एक एक टन का एसी लेते हैं तो अराउंड थर्टी फाइव हंड्रेड के आसपास, एंड अगर आप एक डेढ़ टन का एसी लेते हैं तो करीब पाँच हज़ार के आसपास वाट आवर आपको देखना चाहिए। एसी के स्पेसिफिकेशन का अगर आप अच्छे से नोटिस करेंगे तो ये चीज़ क्लियरली मेंशन रहता है, तो इस चीज़ का ध्यान भी आपको रखना चाहिए एक एसी को परचेस करने से पहले। तो ऑलमोस्ट एसी लेने से पहले जितना भी सवाल हो सकता है उन सबको हमने यहाँ पर आंसर करने की कोशिश किया। एसी जब आपके एड्रेस पे डिलीवर्ड हो जाएगा उसके बाद इंस्टॉलेशन के टाइम पे भी आपको एक्स्ट्रा चार्जेस लगता है, जो कि आपको देना ही पड़ेगा आज के रेट पे अगर आप कोई भी एसी परचेस करते हैं। साथ ही आउटडोर यूनिट को रखने के लिए जो स्टैंड परचेस करना पड़ता है उसका पैसा भी अलग से देना पड़ता है। एंड अगर इंडोर यूनिट से आउटडोर यूनिट आपका ज़्यादा डिस्टेंस में रहता है तो आपको एक्स्ट्रा कॉपर पाइप भी परचेस करना पड़ता है, उसके लिए भी आपको एक्स्ट्रा खर्चा आता है। तो तीन चार हज़ार अराउंड आपका एक्स्ट्रा खर्चा हो जाता है इंस्टॉलेशन के टाइम। साथ ही आपके एसी के लिए अगर आप एक स्टेबलाइजर परचेस करते हैं उसके लिए भी एक्स्ट्रा पैसा पे करना पड़ता है। हाँ, आपके एसी में स्टेबलाइजर लगाना चाहिए या फिर नहीं लगाना चाहिए वो एक अलग मुद्दा हो गया, आप चाहे तो लगा सकते हैं। मैंने मेरे एसी में नहीं लगाया because installation के टाइम पे कंपनी की तरफ से जो लोग आए थे उनको मैंने पूछा था कि भाई स्टेबलाइजर लगाना चाहिए, तो उन्होंने कहा कि कंपनी स्टेबलाइजर रिकमेंड नहीं करता है। आज के दिन पे जितना भी नया नया एसी निकल रहा है सब में इनबिल्ट स्टेबलाइजर रहता है, तो आपको अलग से लगाने का जरूरत नहीं है, बट एक्स्ट्रा सेफ्टी के लिए अगर आप चाहते हैं तो आप खुद से लगा सकते हैं, उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पैसा पे करना पड़ेगा। इसके अलावा आप जिस रूम पे एसी को यूज करें आपको एक चीज का ध्यान रखना चाहिए कि बाहर का हवा अंदर ना आए एंड अंदर का जो हवा है वो बाहर ना जा पाए, इसलिए आपको सभी जो एंट्री पॉइंट या फिर एग्जिट पॉइंट है उसको क्लोज करना है। मेरे इस रूम में भी चार वेंटिलेटर था जिसको मैंने क्लोज करवा दिया था। साथ ही अगर आपके दरवाजे के नीचे कोई गैप वगैरह है तो उसको भी हो सके तो कपड़ा वपड़ा से ढक दीजिएगा, तो अंदर का जो हवा है वो बाहर नहीं जा पाएगा एंड इससे आपका जो रूम है वो और भी जल्दी जल्दी ठंडा हो जाएगा। सो आई होप कि जितना भी सवाल आपके मन में आ रहा था उन सारे सवालों का आपको आंसर मिल गया होगा। एंड अभी भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई डेफिनेटली जरूर करूंगा। एंड लास्ट ईयर मेरे इस रूम के लिए मैंने एलजी के एक, एक टन वाला एसी को परचेस किया था, फाइव स्टार रेटिंग के साथ आता है एंड काफी जबरदस्त मुझे लगा है। अगर आप उस एसी के बारे में इंटरेस्टेड है तो उसका एक वीडियो भी हमने पोस्ट किया था, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। साथ ही मेरी तरफ से कुछ रिकमेंडेड एसी का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वो भी आप चेकआउट कर लीजिएगा अगर आप एक एसी परचेस करने के बारे में सोच रहे हैं। एंड साथ ही जैसे कि मैंने पहले कहा, अगर आप एक ऑनलाइन एसी परचेस करना चाहते हैं तो Croma से आप परचेस कर सकते हैं। सेकेंड मार्च से लेकर बारह मार्च तक आपको जबरदस्त Holi offer देखने को मिल रहा है, तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल बस आज के लिए इतना ही था। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। एसी के ऊपर आपको रिसेंटली काफी सारा वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।